मत रोना किसी के छोड़ के जाने से, वक्त ऐसा ला देना कि वो खुद मिलने आये नए नए बहाने से, भलाई करते रहिए बाते पानी की तरह, बुढाई खुद ही किनारे लग जाएगी कचड़े की तरह, चेहरे की हसी से अपने कश्टों को छुपाओ और बहुत कुछ बोल पर अपने रहस्य मत बताओ, साप अगर घर पर दिखाई दे तो लोग डंडे मारते हैं, और सिविलिंग पर दिखे तो सम्मान करते हैं, लोग सम्मान आपका नहीं, आपकी इस्थिती और अस्थान का करते हैं, सब दिखता है कौन कैसा है, इंसान दिखता है अगर पैसा है सेर के साथ संगत बनाओ. अगर कुतों के साथ बैठोगे तो सिर्फ लोगों के पीछे भौकना ही सीखोगे. इनसान तब समझदार नहीं होता जब वहां बड़ी-बड़ी बाते करने लगता है बल्कि समझदार तब होता है जब वह छोटी-छोटी बातों को समझने लगता है अक्सर वही रिष्टे लाजवाब होते हैं जो एहसानों से नहीं एहसासों से बने होते हैं वो रिष्टे बड़े ही प्याडे होते हैं जिनमें न दूर पास, न हक सक, न अपना पढ़ाया, न जात जज़वाथ हो अगर कुछ हो तो सिर्फ अपने पन का अहसास हो जीतने के बाद तो सारी दुनिया गले लगाती हैं लेकिन हारने के बाद जो गले लगा है सिर्फ वही अपना होता है कोई आप से नराज है और उसे ये गुमान है कि आप उसे मना लोगें, तो उसका ये गुमान कभी तूटने मत देना, अपने रिष्टों को हमेशा वक्त दो, क्या पता, तुमारे पास वक्त तो हो, लेकिन रिष्टा ना हो, जो शिकायत नहीं करते, दर्द उन्हें भी होता ह कीमत आसों की नहीं होती, कीमत तो उसकी होती है, जो वक्त पर उन आसों को पोच देता है भरोसा और प्यार, रिस्तों के दरक्त पर बैठे दो ऐसे पंची है, जिन में से अगर एक उड़ जाए, तो दूसरा अपने आप उड़ जाता है अहम के वजह से भी तूटते हैं कुछ रिस्ते, हर बार कुसूर गलतियों का नहीं होता है एक सच्चा रिस्ता वो है, जो आपके अतीद को समझता है, आपके भविश्यों में विश्वास रखता है, और आप जैसे भी हैं, वैसे ही आपको सुईकार करता है वक्त का पता नहीं चलता अपनों के साथ, और अपनों का पता चलता है वक्त के साथ, वक्त नहीं बदलता अपनों के साथ, और कभी-कभी अपने बदल जाते हैं वक्त के साथ संबंद बारिश के जैसा न हो जो बरस कर खत्म हो जाए बलकि संबंद हवा की तरह हो जो बेसक खामोस हो पर हमेशा आसपास हो रिष्टे बेहतर हो सकते हैं कुछ अच्छा याद रखने से रिष्टे बेहतरीन हो सकते हैं कुछ बुड़ा बोल जाने से थोरा रूठना भी जरूरी है रूठने का हक तो अपने ही देते हैं पड़ायों के सामने तो मुस्कुडाना ही पड़ता है पूजा करते हो तो विश्वास करना सीखो बोलने से पहले सुनना सीखो खर्च करने से पहले कमाना सीखो दो बातों में पक्के रहिए, इमान के और जुवान के, दो चीजों से वच कर रहिए, जगडे से और मुकदमे से, बड़ीवार से बड़ा कोई धन नहीं, पिता से बड़ा कोई सलाहकार नहीं, मा से बड़ी कोई छाओ नहीं, आपके पास जो है उसकी इज़्जत करना सीखि क्या पता उसे पाने के लिए कितने लोग रोज तरपते हैं, निंदा से मत घवडाओ, निंदा उसी की होती है, जो जिंदा है, मरने के बाद तो सिर्फ तारीप होती है, किसी के मीठे बोल है, किसी की नियत में जोल है, ये दुनिया है दोस्त, यहां सब के डवल रोल है, कि पुरना इतना माप तो मुआ ने खुद को भी नहीं किया। रिष्टे अगर दिल में हो तो तोरने से भी नहीं तूटते और अगर दिमाग में हो तो जोरने से भी नहीं जुटते। हासिल कर लीजिए या गवा दीजिए मगर अपने स्वार्थ के लिए कभी किसी का इस्तिमाल मत कीजिए जो लोग सात राकर सवार ना सके वो हमारे खिलाप होकर हमारा क्या विगार लेंगे कुछ थपर ऐसे होते हैं जो गाल पर तो नहीं लगते लेकिन आत्म सम्मान और रूह को अंदर तक चोट पहुचाते हैं सीधे इंसान को कभी धोखा मत देना क्योंकि उसका जवाब उपर वाला बरे टेड़े तरीके से देता है रिष्टे और पौधे दोनों एक जैसे होते हैं लगा कर बूल जाओ तो दोनों ही सूख जाते हैं जूट भी कितना अजीव है खुद बोलो तो अच्छा लगता है और दूसरे बोले तो गुस्सा आता है ये जीवन है दोस्त उलजेंगे नहीं तो सूलजेंगे कैसे और बिखरेंगे नहीं तो निखरेंगे कैसे मैंने जिंदगी से पूछा तू इतनी कठिन क्यों है जिंदगी ने हसकर कहा दुनिया आसान चीजों की कद्र नहीं करते